Dear students, welcome back. पिछले लेक्चर में हमने सोइल क्ला सोइल क्लासिफिकेशन और परमेबिलिटी के टॉपिक्स पढ़े, तो आज हम इनके क्वेश्चंस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर इन टॉपिक्स के 51 से लेके 81 तक। क्वेश्चन नंबर 51 में दिया है कि इंडियन स्टैंडर्ड सॉइल क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग हमें क्लासीफाई करना है एक सॉइल को, जो कि सिल्टी क्ले है, लिक्विड लिमिट 40 परसेंट है, प्लास्टिसिटी इंडेक्स 28 परसेंट है। सिल्टी क्ले है यानी हमें पता चल गया फाइन ग्रेन सॉइल है। लिक्विड लिमिट और प्लास्टिसिटी इंडेक्स दिए हैं, इससे भी इंडिकेट हो रहा है कि जो सॉइल है वो फाइन ग्रेन है। सबसे पहले हम सिल्ट और क्ले है ये डिसाइड करेंगे। अब यहाँ पर हम ए लाइन है उसकी इक्वेशन से चेक करेंगे कि ये जो सॉइल है ये ए लाइन से ऊपर प्लॉट होगी कि नीचे प्लॉट होगी। तो आईपी होगा 0.73, डब्ल्यू एल यहाँ पे आपका 40 परसेंट है तो 40 हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी। इससे आप आईपी निकालोगे तो ये आपका यहाँ पे आएगा 14.6 और आईपी आपको क्वेश्चन में दिया गया है यहाँ पर 28 परसेंट, यानी ए लाइन तो आपका 14.6 आएगा ए लाइन पर तो डब्ल्यू एल 40 के कॉरस्पॉन्डिंग, और ये जो आपकी सोइल प्लॉट होगी वो इससे ऊपर प्लॉट होगी, यानी ये सी क्ले टाइप की सोइल है। नेक्स्ट अब हमें देखना है कि हाई, इंटरमीडिएट, लो कौन सी कैटेगरी में होगी इसकी प्लास्टिसिटी, कंप्रेसिबिलिटी सॉरी। तो यहाँ पर ये फोर्टी थर्टी फाइव से लेके फिफ्टी की रेंज में होता है इंटरमीडिएट, फिफ्टी से ग्रेटर हाई होता है और इससे नीचे होता है ये लो होता है। तो यहाँ पर लिक्विड लिमिट 35 टू 50 के बीच में है, तो सी आई बी हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 52 है, इसमें यहाँ पर एक दिया गया है कि फॉलिंग हेड परमेमीटर पर एक टेस्ट किया गया, इक्वल टाइम इंटरवल यानी हेड है उसको एच वन से एच टू तक फॉल होने में जो टाइम लगा वो टी है, और एच टू से एच थ्री फॉल होने में जो टाइम लगा वो भी टी है। तो यहाँ पर H one, H two, H three इनमें आपस में क्या रिलेशन होगा, ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, ईएससी में भी आई थिंक पूछा गया है और बाकी भी आपको एमसीक्यूज बुक्स है उनमें मिल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये फॉर्मूला होता है फॉलिंग हेड, जो फॉलिंग हेड परमेमीटर होता है उसका के इक्वल होगा आपका 2.30 A L upon A into T log H one upon H two. Soil का सैंपल सेम है तो आपका यहाँ पे के सेम होगा, बाकी भी ये ए एल ए ये भी सारा जो आपका इंस्ट्रूमेंट है उससे रिलेटेड है, ये भी सेम होंगे, टी भी सेम है। तो एक बार तो मैं ये फॉर्मूला अगर लिखूं इसके बीच में एच वन और एच टू के बीच में, तो के इक्वल आएगा two point three zero A L A T log H one upon H two, और देन अगेन मैं ये फॉर्मूला लिख सकती हूँ is equal to K two point three zero A L is equal to upon A T log H two upon H three. Same sample है तो परमेबिलिटी सेम होगी, तो इन दोनों इक्वेशंस को आप इक्वेट कर सकते हैं। इक्वेट करेंगे तो आपको इक्वेशन मिलेगी log H one upon H two is equal to log H two upon H three.
यहाँ ई रेज टू पावर करोगे तो लॉग लॉग हट जाएगा और इक्वेशन बन जाएगी H one H three is equal to H two का स्क्वायर। आपको हर बार निकालने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, एक दो बार आपने खुद से सोल्व कर लिया है तो आपको याद भी रह जाएगी इक्वेशन। अब भी आ जाएगा आंसर यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 54 में दिया है कि वो टाइप ऑफ फ्लो जिसमें सारे लिक्विड पार्टिकल्स हैं पैरेलल पाथ्स में फ्लो होते हैं without crossing path of other particles. जैसे एक पार्टिकल फ्लो हो रहा है वो ऐसे जा रहा है, दूसरा पार्टिकल है वो ऐसे जा रहा है, तीसरा ऐसे जा रहा है, तो इस टाइप के फ्लो को हम बोलते हैं लेमिनार फ्लो। तो इसका आंसर ऑप्शन ए होगा। विस्कस फ्लो भी बोला जाता है लेमिनार फ्लो को, तो वैसे तो आइडियली देखा जाए तो दोनों ही करेक्ट होने चाहिए, बट फिर भी कभी-कभी होता है एग्जाम्स में ऐसा कि जो एग्जामिनर है उसकी कोशिश रहती है कि करेक्शंस जो हो रहे हैं आंसर की में वो मिनिमम में रखा जाए, मिनिमम क्वेश्चंस में, और इवन काफ़ी बार वो फाइनल आंसर की भी पब्लिश नहीं कर सक करते, तो उसमें आप कुछ आर्ग्यूमेंट टाइप भी नहीं कर सकते कि हाँ ये इसका कंसिडर किया गया। तो मुझे लग रहा है अगर इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं तो आप कोशिश कर लो एक बार याद रखने की कि जो आंसर की मैं दिया वो ही, नहीं तो फिर आप ऑब्जेक्शन फाइल कर सकते हो, होपफुली कंसिडर किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 55 में दिया है कि permeability of soil is affected by, तो सॉइल की परमेबिलिटी ग्रेन साइज से भी इफेक्ट होती है, इससे भी होती है, इससे भी होती है। आपको पता है फॉर्मूला इसका होता है C gamma W upon mu. यहाँ पर गामा डब्ल्यू वाटर का स्पेसिफिक वेट है, म्यू उसकी विस्कोसिटी है, ई वॉइड रेशियो है, तो ये E cube upon one plus E के प्रोपोर्शनल होगा और डी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा। डी है वो पार्टिकल साइज है, ग्रेन साइज है, तो तीनों ही आ गए यहाँ पर। अब सी है ये इस कांस्टेंट में आ जाएगा। बेसिकली स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट जो होता है पार्टिकल्स का तो दो टाइप का हो सकता है। एक तो ऐसे होता है जैसे स्पेशली जो फाइन ग्रेन सॉइल्स है क्ले जैसे, तो ऐसा स्ट्रक्चर है अगर, तो उसको हम बोलेंगे फ्लोक्यूलेटेड स्ट्रक्चर। तो इसकी परमेबिलिटी ज़्यादा होगी कंपेयर टू इस टाइप का स्ट्रक्चर है अगर डिस्पर्स स्ट्रक्चर। यहाँ पर क्या होता है, इनमें चार्ज होते हैं पार्टिकल्स में, तो इस चार्ज के कारण ये इस तरीके से जुड़ जाते हैं एक दूसरे से और जो एक्सटर्नल फोर्सेस लगते हैं उसको रेजिस्ट करते हैं। ये फ्लोक्यूलेटेड स्ट्रक्चर है, स्ट्रेंथ ये अच्छी देता है बट इसकी परमेबिलिटी ज़्यादा होती है। आपको दिख भी रहा होगा कि वॉइड बन रहा है इतना बड़ा। डिस्पर्स स्ट्रक्चर है उसमें परमेबिलिटी कम रहेगी आपकी। सेम टाइप ऑफ सॉइल है, डिपेंडिंग वो किस कंडीशन में अवेलेबल है, प्रेजेंट है, वो फ्लोक्यूलेटेड भी स्ट्रक्चर भी हो सकता है उसका और डिस्पर्स भी हो सकता है। तो डी यहाँ पर आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 56 में दिया है कि वो लॉ जो कि स्टेट करता है कि laminar flow in a saturated soil, उसमें वी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आई के, तो ये आपको पता ही है डार्सीज लॉ होता है। क्वेश्चन नंबर 57 में दिया है कि डार्सीज लॉ को हम और कैसे लिख सकते हैं, तो ये लो, इसको हमने both side cross sectional area से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आपका डिस्चार्ज आ गया और ये आ गया के आई ए, तो यहाँ पर आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 58 में दिया है कि परमेबिलिटी ऑफ सॉइल है वो कैसे वेरी करती है, तो ये तो मैंने बताया था, रट लेना है आपको फॉर्मूला, डायरेक्ट क्वेश्चंस मिलेंगे आपको एग्जाम में।
स्पेशली आप डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स हैं उनके कंपेरेटिवली न्यूमेरिकल्स का वेटेज कम रहता है और थ्योरेटिकल क्वेश्चन हैं वो ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पर हमें दिख रहा है कि ये डी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो डी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 59 में दिए है कि कहाँ पर सीपेज फ्लो हो रहा है। सीपेज फ्लो मतलब सोइल के अंदर जो पोर्स हैं उनमें से वाटर फ्लो हो रहा है। तो डार्सीज लॉ कहाँ पर अप्लीकेबल नहीं होगा? तो हमने पढ़ा था कि जो लेमिनार कंडीशन है उन्हीं में सिर्फ ये अप्लीकेबल होता है, टर्बुलेंट में नहीं होगा। होमोजेनियस और आइसोट्रोपिक में तो ऑब्वियसली होगा, क्योंकि एजम्पशन ही लेते हैं हम डार्सीज लॉ में कि सोइल हमारी होमोजेनियस है और आइसोट्रोपिक है। क्वेश्चन नंबर 60 में दिया है कि कोफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी की डायमेंशंस क्या होगी। मैंने बताया था v is equal to होता है के आई। आई यहाँ पर आपका होता है head loss per unit length H upon L. इसकी तो कोई डायमेंशन होगी नहीं, तो वी और के की डायमेंशन सेम हो जाएगी, semi per second. Question number 61 में दिया है कि परमेबिलिटी कोफिशिएंट है वो किसके प्रोपोर्शनल है, तो आपको पता होगा डी होगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 62 है, एक ये जो टेबल है ना इस पर आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ पर मिल रहे हैं इसमें मूर्ति एंड सूद की बुक में, जहाँ से मैंने ये क्वेश्चंस पिक किए हैं एमसीक्यूज। तो मैं एडवाइस करूंगी कि आप ये इसको रट लो, क्योंकि इनिशियली मैंने बोला था जब चैप्टर में पढ़ाया था तो कि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर एग्जाम्स में questions match the following type के आते हैं, जहाँ पर आपको एग्जैक्टली वैल्यू याद रखना जरूरी नहीं होता है। आपको इतना पता है सबसे ऊपर ग्रेवल आएगा, फिर सैंड आएगा, फिर सिल्ट आएगा, फिर क्ले आएगा, उतने से भी क्वेश्चन हो जाता है। बट यहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस दिए गए हैं और इस बुक से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जाम में, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर। अब इस टेबल में एक तो डिफरेंट टाइप की सोइल्स की ये परमेबिलिटी का कोफिशिएंट दिया है, दूसरा नीचे ये भी क्लासीफाई किया है कि यूएसबीआर के अकॉर्डिंग अगर ten raise to power minus three M M per second से ग्रेटर है तो हम सोइल को परवियस बोलेंगे, ten raise to power minus five M M per second से कम है तो उसको इम्परवियस बोलेंगे। अब यहाँ पर दिया गया ten raise to power minus four, तो ten raise to power minus three यानी वन बाई थाउजेंड से लेके वन बाई ये ten raise to power five, इसके बीच की रेंज में हम सेमी परवियस बोलते हैं इसको, तो यहाँ पर बी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 63 में दिया है कि लाइन ऑफ डिमार्केशन क्या होगा परवियस और इम्परवियस सोइल के बीच में। तो ten raise to power minus three M M per second होता है, इससे ज़्यादा परमेबिलिटी वाली सोइल्स होती हैं वो परवियस होती हैं। माइक्रोन में लेकर लिखे तो ये होगा वन म्यू पर सेकेंड, तो वन म्यू पर सेकेंड है, इससे ग्रेटर जो भी परमेबिलिटी वाली सॉइल होंगी वो परवियस की कैटेगरी में जाएंगी। तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी होगा। काफ़ी लोगों को ये डाउट आ रहा होगा कि ये तो सेमी परवियस और परवियस के बीच का डिमार्केशन है, लेकिन फिर आपको ऑप्शंस के हिसाब से जज करना पड़ेगा। यहाँ पर इसने सिर्फ दो ही किया है कि ज़्यादा वाली परवियस है, कम वाली सारी की सारी है सेमी परवियस, इम्परवियस, उनको इम्परवियस की कैटेगरी में मान लिया है। तो काफ़ी बार एग्जामिनर क्या पूछना चाह रहा है वो आपको समझना पड़ेगा। आप हालांकि उसमें कर सकते हो आर्ग्यू, आर्ग्यू काफ़ी बार होता है कि एग्जामिनर का उतना क्लियर नहीं होता है पॉइंट, उसमें गैप्स होते हैं, लेकिन आप उसमें कुछ नहीं कर सकते, जो भी आंसर की आएगी वो एग्जामिनर के अकॉर्डिंग आएगी। फाइनल आंसर में भी कोई बहुत स्ट्रॉन्ग प्रूफ नहीं होता, तब तक एग्जामिनर नहीं चाहेगा कि जो करेक्शंस हैं वो ज़्यादा हो नंबर ऑफ क्वेश्चंस में। तो इसलिए बेटर है कि आपको एग्जामिनर के अकॉर्डिंग आंसर्स को अटेम्प्ट करना सीखें। क्वेश्चन नंबर 64 में दिया है कि coefficient of permeability of an underground stratum ये है, डिस्चार्ज ऑब्टेन्ड है वेल से वो ये है, विड्रॉल ये है। अब ये क्वेश्चन है ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि यहाँ पर इन्होंने दिया नहीं है कि एल क्या लेना है आपको, और ये क्वेश्चन ईएससी के एग्जाम में भी आया हुआ है और भी एक दो एग्जाम्स में रिपीट हुआ है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस में आपको एक बार इसमें जो भी एजम्पशंस दिए हैं ना क्वेश्चन में, उनको रट लेना बेटर रहता है, क्योंकि ये पूरा तो सही नहीं है क्वेश्चन, लेकिन आप वही है कि एग्जामिनर के माइंड में क्या चल रहा है वो उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन पुट करेगा और आपको आंसर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन तो आप कर लोगे मुझे पता है इजीली, बट आपको ये एजम्पशन लेना होगा कि एल आपको वन मीटर लेना है। अगर एल वन मीटर ले लिया तो आई क्या हो जाएगा, head loss divided by length, तो टू बाई वन, आई की जगह टू बाई वन हो गया, किया आपको दिया गया है, एरिया दिया गया है, L P S litre per second में आपका यह आंसर आएगा, लीटर पर मिनट में ट्वेंटी फोर हंड्रेड आएगा और ए हो जाएगा आंसर। आपको पता ही होगा सेकंड को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर में आ जाएगा। इस तरीके से ना लीटर पर सेकंड, तो सेकंड को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा। या फिर इस तरीके से भी समझ सकते हो कि एक सेकंड में फोर्टी लीटर हो रहा है तो एक मिनट में कितना हो जाएगा, सिक्सटी टाइम्स हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है, यहाँ पर दिया है कि तीन हॉरिजॉन्टल लेयर हैं, one two three. The value of Darcy's law दे दी है इन्होंने अपर और लोअर लेयर की, और पूछा है कि जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन के कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी है उनका रेशियो क्या होगा। ये क्वेश्चन है मूर्ति एंड सूद की बुक का, और सेम जो आर अगोर में प्रॉब्लम थी वो यहाँ पर भी है। आर अगोर में तो मैंने आप लोगों के लिए काफ़ी शॉर्ट आउट कर दिया जो भी प्रॉब्लम्स थी उनको, क्योंकि मैंने डिटेल में सॉल्यूशन दिया है पूरे सब्जेक्ट्स का। तो आपको कौन सा क्वेश्चन गलत है, कौन सा आंसर की में आंसर गलत है, सारा का सारा जस्टिफिकेशन मिल जाएगा प्रूफ के साथ। लेकिन वो सेम प्रॉब्लम ही यहाँ पर हो रही है। अब इस क्वेश्चन में होना क्या चाहिए था, इसका भी के देना चाहिए था आपको, और इन्होंने दिया नहीं है। और काफ़ी बार एग्जामिनर भी ध्यान नहीं देते हैं उतना, और वो क्वेश्चन को एज इट इज पिक करके एग्जाम में दे देते हैं, और आप उस क्वेश्चन के पीछे पढ़ के अपना पूरा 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 टाइम मैनेजमेंट बिगाड़ लेते हो। तो ये क्वेश्चन मैंने इसीलिए डाला है कि ये बुक में क्वेश्चन दिया गया है, ये क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है, इसका आंसर आप नहीं निकाल सकते। एग्जाम में कोई भी आपको ऐसा क्वेश्चन दिखता है जिसमें आपको दिक्कत आ रही है, आप उसको फर्स्ट राउंड में जल्दी से स्किप कीजिए, सेकेंड राउंड में एक बार और ट्राई कर लीजिए थोड़े टाइम के लिए, उलझना नहीं है क्वेश्चंस में। इवन गेट के एग्जाम्स में भी मैंने कुछ क्वेश्चंस देखे हैं जहाँ पर या तो ऑप्शन में से कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं था या क्वेश्चन में कुछ मिस्टेक थी। तो पेपर में भी होती हैं मिस्टेक्स, इनको अपने ईगो पे नहीं लेना है और टाइम नहीं वेस्ट करना उसमें ज़्यादा। यही था इस क्वेश्चन को यहाँ पर पुट करने का पर्पज, आपको समझाना। होगा कैसे ये, अगर ये भी दिया गया हो तो।
अगर आपको ये के टू भी दिया गया है तो आप इसको ऐसे करोगे के एच क्या होगा, K one H one K two H two plus K three H three divided by H one plus H two plus H three. और के वी कैसे निकालोगे, H upon K V, H क्या H one plus H two plus H three, H one upon K V one. अब यहाँ पर थिकनेस इक्वल है तो आप इसको एच एच एस ले सकते हो तीनों को, वो फिर दोनों साइड कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरीके से करके आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे अगर मिडिल लेयर की थिकनेस दी होती तो। क्वेश्चन नंबर 66 में दिया है कि टेम्परेचर इंक्रीज किया हमने, जो परकोलेटिंग फ्लूइड था जो कि मोस्टली वाटर होता है हमारे लिए, तो उसकी विस्कोसिटी 70% हो गई रिड्यूस होके, और उसके यूनिट वेट है वो 90% हो गया, यानी आपका म्यू टू हो गया वो पॉइंट सेवन म्यू वन हो गया, और गामा डब्ल्यू टू हो गया वो point nine gamma W one हो गया। और आपसे रेशियो पूछा है कि कोएफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी है उसमें कितना परसेंट से चेंज होगा, बाकी सारी चीज़ें सेम है, ये भी दिए हैं। तो के इक्वल होता है C gamma W upon mu E cube upon one plus E into D square. तो ई और डी तो सेम है, सी भी सेम है, तो हम लिख सकते हैं कि K one upon K two will be equal to gamma W one upon gamma W two is equal to mu two upon mu one. तो के वन अपॉन के टू आपका आ जाएगा, ये आ जाएगा one upon point nine into point seven, mu two की जगह पॉइंट सेवन म्यू वन रखोगे तो mu one mu one cancel हो जाएगा, ये आ गया सेवन बाई नाइन, यानी यहाँ से के टू आ गया है आपका सेवन बाई नाइन। इसको उधर ले जाएंगे तो क्या होगा, के वन के टू निकालना है ना हमें, तो के टू आ जाएगा nine by seven K one. अब delta K upon K, K one into hundred करके निकालेंगे परसेंटेज, तो nine by seven K one minus K one, initial K one था, अभी nine by seven K one हो गया है, डिवाइडेड बाई के वन। ये ध्यान रखना है कि इनिशियल जो वैल्यू थी उससे निकाल डिवाइड करते हैं परसेंटेज निकालते टाइम, बेसिक कंसेप्ट है परसेंटेज का, इंटू हंड्रेड, ये आ जाएगा आपका nine by seven minus one into hundred. इसको आप सोल्व करोगे तो आपका बी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 67 में दिया है कि वेलोसिटी ऑफ फ्लो है वो प्रोपोर्शनल है first power of hydraulic gradient in Darcy's law. तो ये लॉ किस टाइप के फ्लो के लिए एप्लीकेबल होगा, क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं, ये क्वेश्चन गेट में भी पूछा गया है 2020 में, हमें पता है लेमिनार फ्लो में एप्लीकेबल होता है, और डी आ गया आंसर। क्वेश्चन नंबर 68 में दिया है कि पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन कर्व्स हैं वो किसके लिए यूजफुल होते हैं सॉइल क्लासिफिकेशन में। तो कोर्स ग्रेन सॉइल्स हैं उनका क्लासिफिकेशन करते हैं हम पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन कर्व की बेसिस पे, उसकी प्रॉपर्टीज निकालते हैं सीसी और सीयू इनके बेसिस पे क्लासीफाई करते हैं हम। तो यहाँ पर बी होगा आंसर।
ये सारे गेट के क्वेश्चन हैं, ये 1997 का क्वेश्चन है। 69 में पूछा है कि क्ले पार्टिकल्स यूजुअली किस शेप के होते हैं? तो क्ले पार्टिकल्स है उनका फ्लेकी शेप होता है। आपको मैं हिंट देती हूँ एक याद रखने के लिए, पोहा को पता होगा आपको, इंग्लिश में बोलते हैं राइस फ्लेक्स। राइस फ्लेक्स बोला जाता है क्योंकि राइस को ही वो हीट करके उसको कंप्रेस करके चिपका दिया जाता है और पोहा बना देते हैं। तो फ्लेकी वो शेप होता है पोहा के जैसे चपटा। तो क्ले के पार्टिकल्स का भी वैसा ही होता है। राउंडेड और एंगुलर है, ये हम जो कोर्स ग्रेन सॉइल है जैसे ग्रेवल और सैंड, उनके लिए यूज करते हैं ये वाली टर्म। तो यहाँ पर बी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 70 में दिया है कि क्लेई मटेरियल है, उसकी कुछ स्ट्रेंथ है वो रिमोल्डिंग में स्लोली चली जाती है, वो लॉस्ट हो जाती है और स्लोली रिकवर हो जाती है। और ये प्रॉपर्टी होती है, ये इसलिए होती है कि जेल टू जेल यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन होता है और इसकी वजह से रेस्ट से वापस रिकवर हो जाती है। तो बेसिकली आपसे ये पूछा गया है कि ये कौन सी प्रॉपर्टी है, तो ये थिक्सोट्रॉपी होती है कि जो सॉइल है वो अपनी shear strength लूज कर देती है रिमोल्डिंग से, कुछ टाइम तक उसको बिना कोई वाटर लॉस किए ऐसे ही छोड़ दें अगर, तो रीगेन कर लेगी वापस। सी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 71 है एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम। यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल सा, कांस्टेंट हेड परमेबिलिटी है, यानी आपका हेड कांस्टेंट है तो आई कांस्टेंट हो जाएगा एच अपॉन एल वाला। एरिया ये है जो परमेमीटर आपका ये जैसे सैंपल है, इसका एरिया दिया गया है। Flow take place under a hydraulic gradient 0.5, यानी आई की वैल्यू आपको कांस्टेंट है और ये दे दी है 0.5। Amount of water collected in 60 second is 600 centimetre cube. तो परमेबिलिटी क्या होगी? आपको पता है वी होता है, सॉरी we equal होता है के आई के, और क्यू हो जाएगा के आई ए के। ए यहाँ पर क्रॉस सेक्शनल एरिया जिससे कि फ्लो हो रहा है, क्रॉस सेक्शनल एरिया यहाँ पे ये वाला हो जाएगा जो आपको दिया है। तो क्यू आपका आएगा के इंटू आई भी दिया है पॉइंट फाइव, ए हो गया टेन। अब सारे सेंटीमीटर में दिए हैं, आंसर भी इसी में दिए हैं, तो जरूरी नहीं है आपको कि ऐसा यूनिट में ही आप आंसर कैलकुलेट करो। सारों को आप सी जी एस में रख लो तो भी सही रहेगा, इजी पड़ेगा। ये आ गया। अब क्यू क्या होगा यहाँ पर, 600 सीसी, 600 सेंटीमीटर क्यूब पानी कलेक्ट किया हमने 60 सेकंड में। डिस्चार्ज क्या होता है, वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टाइम, तो 600 डिवाइडेड बाय 60, ये आपका 10 आ गया। अब यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें तो पता है, आप ये निकाल सकते हो, ten upon point five into ten, ये और ये आपका आ जाएगा 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड, डी आ गया आंसर। क्वेश्चन नंबर 72 में दिया है कि 10 सेंटीमीटर पर सेकेंड अगर सोइल का जो परमेबिलिटी कोएफिशिएंट है तो कौन सी टाइप की सोइल होगी। तो यहाँ पर एम एम में है ये, वैसे इसको हम सेंटीमीटर में करेंगे तो वन टू टेन सेंटीमीटर पर सेकेंड हो जाएगा और ये होता है क्लीन ग्रेवल का, तो ग्रेवल आंसर हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 73 में दिए है कि एक सोइल है उसका कोफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी है वो वन एम एम पर सेकेंड है, तो सोइल कौन सी सोइल होगी? तो यहाँ पर ये जो सोइल होगी वो यहाँ से हम देखेंगे वन एम एम पर सेकेंड किसमें है, ये है टेन से लेके one by hundred M M per second तक का, तो ये इसी रेंज में आएगा, सोइल है वो सैंड हो जाएगी, option C. Question number 74 में दिए है कि एक सोइल है जिसके पार्टिकल्स हैं वो नियरली सेम साइज के हैं। सेम साइज के जो पार्टिकल्स होते हैं वो यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सोइल्स होती है, सोइल होती है, और वेल ग्रेडेड वो होती है जिसमें सारी डिफरेंट डिफरेंट साइज के पार्टिकल्स अवेलेबल हैं। तो बी होगा यहाँ पर आंसर। क्वेश्चन नंबर 75 है, ये भी स्टैंडर्ड सा क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम्स में आपको दिख जाएगा। सी यू आपको यहाँ पर दिया गया है कि फोर है और सी सी वन है। आपसे रेशियो पूछा है D thirty by D ten का, सिंपल सा है, अगर आपको ये दोनों फॉर्मूला पता होंगे तो आप निकाल लोगे। ये फोर है, सी सी होता है D square thirty divided by D sixty into D ten. अब यहाँ पर आपको डी थर्टी और डी टेन का रेशियो पूछा है तो हम डी सिक्सटी वाली टर्म को हटा देंगे, तो डी टेन वाली टर्म आपकी आ जाएगी D sixty by four, D sixty by four लिख देंगे हम यहाँ पे डी टेन वाली टर्म को, और ये इक्वल है वन के, तो D square thirty. Question number seventy five में दिया है कि यूनिफॉर्मली ग्रेडेड, यूनिफॉर्मिटी कोफिशिएंट है किसी सोइल का सी यू, वो फोर है, सी सी वन है, तो D thirty by D ten का रेशियो क्या होगा? ये क्वेश्चन काफ़ी कॉमन है, कॉमन है, कहीं पर D thirty by D ten पूछा जाता है, कहीं D thirty by D sixty का रेशियो पूछा जाता है। सी सी यहाँ पर आपका वन है, सी यू आपको दिया गया है फोर, सी यू होता है D sixty divided by D ten, ये इक्वल आ गया फोर के, ये है D square thirty divided by D ten into D sixty is equal to one. हमें D thirty by D ten चाहिए तो हम डी सिक्सटी को एलिमिनेट कर देंगे, हम डी सिक्सटी को यहाँ से लिख सकते हैं फोर इंटू डी टेन, तो ये वैल्यू इस इक्वेशन में रख देते हैं, four D ten into D ten, D ten का स्क्वायर हो गया इज इक्वल टू वन, और यहाँ से आपका D thirty by D ten आ जाएगा फोर का रूट यानी टू आ जाएगा इनका रेशियो, ऑप्शन सी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 76 में दिया है कि करेक्ट इंक्रीजिंग ऑर्डर क्या होगा स्पेसिफिक सरफेस का। स्पेसिफिक सरफेस होता है, uh, एक तो ये होता है कि surface area total divided by total mass या फिर टोटल वॉल्यूम के बेसिस पे हम निकाल सकते हैं। बेसिकली ये रिप्रेजेंट करता है कि कोई पार्टिकल है वो कितना स्मॉलर साइज का है, जितना ज़्यादा स्मॉलर साइज का होगा स्पेसिफिक सरफेस उतनी ज़्यादा होगी। फॉर एग्जाम्पल ये एक सर्कुलर है, कोई ग्रेन है, कोई पार्टिकल है। एक तो ये पार्टिकल है, एक मैं इसके चार छोटे छोटे पार्टिकल्स बना दूँ तो अब क्या होगा, एक ये पार्टिकल हो गया, एक ये इधर हो गया, एक ये इधर हो गया और एक ये इधर हो गया। तो अब इसमें क्या होगा, ये सरफेस एरिया एक्स्ट्रा ऐड हो गया, क्योंकि ये सेम चीज़ आप सोइल सोइल में भी यूज हो रही है और सीमेंट में, कंक्रीट में वहां पर भी होगी कि जितना फाइनर साइज का होगा स्पेसिफिक सरफेस एरिया उतना ज़्यादा होगा। तो ये इस साइज में इस तरीके से था, बड़ा पार्टिकल था तो सिर्फ यही सरफेस एरिया था। अब ये तो है ही आउटर वाला, ये इनर वाली, ये इतनी सारे सरफेस एरिया और ऐड हो गया है। तो जितना स्मॉलर साइज उतना ही कम, उतना ही ज़्यादा स्पेसिफिक सरफेस एरिया। तो सैंड है इन चारों में सबसे बड़ा, सैंड का होगा, फिर सिल्ट होता है, फिर क्ले होता है और क्ले से भी छोटे होते हैं कोलाइड्स। सी आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 77 में दिए है कि सिल्टी सैंड और क्ले सैंड, इनको कौन से सिंबल दिए गए हैं। 2008 का क्वेश्चन है गेट का। सैंड, सिल्टी सैंड यानी मेन तो है वो सैंड है, कौन से टाइप का, सिल्टी टाइप का, तो एस एम हो जाएगा। क्ले सैंड का एस सी हो जाएगा, सी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 78 है, अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया है कि परसेंटेज फाइनर जो 4.75 mm से है वो 60% है, यानी 4.75 mm की सीव से पास कराने पे 40% तो रिटेन हुआ, 60% पास हो गया। 75 माइक्रोन की सीव पे क्या हो रहा है, 30% तो पास हो गया और यहाँ पर 70% रिटेन हुआ। अब एक क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है। 40% ग्रेवल है, आपको पता चल रहा है। 75 माइक्रोन की सीव पे 70% टोटल रिटेन हो रहा है। हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, सेपरेट कर चुके हैं कि 40% इसमें ग्रेवल होगा तो 30% है वो सैंड होगा। अब 30% तो सैंड है और ग्रेवल है 40%, तो पहला सिंबल आएगा वो ग्रेवल का आएगा, तो जी आ गया सबसे पहले। अब हम चेक करेंगे कि ये कि ये सिल्ट है कि क्ले है। सेकंड वाला सिंबल किसका लगाए हम, तो अगेन हम आईपी का चेक करेंगे तो आईपी से आएगा 0.73, डब्ल्यू एल आपका 35 है, minus twenty, point seven three into point seven three into fifteen, ये आएगा 10.9। अब आईपी आ रहा है 10.9% ए लाइन का ऑर्डिनेट, और इन दोनों का डिफरेंस हम आईपी निकालेंगे तो वो आ जाएगा 8%, यानी ए लाइन ऐसे जाएगी और इसे नीचे प्लॉट होगी, तो ये सिल्ट टाइप की है, जीएम हो जाएगा answer option A. Question number 79 में दिया है कि कोई फाइन ग्रेन सॉइल है जिसकी लिक्विड लिमिट 60 है, प्लास्टिक लिमिट 20 है, तो प्लास्टिसिटी चार्ट के अकॉर्डिंग ये कौन सी टाइप की सॉइल होगी। गेट का क्वेश्चन है 2010 का, और गेट के एक एक नंबर वाले क्वेश्चन है वो काफ़ी फ्रीक्वेंटली रिपीट होते हैं स्टेट के एग्जाम्स में, ए और जेई में भी रिपीट होते हैं। तो आप ये ना सोचें कि गेट का है तो बहुत टफ है, हमारे एग्जाम में नहीं है पूछा जा सकता। सिंपल सा क्वेश्चन है, आईपी है, इसकी जो ए लाइन की इक्वेशन होती है, ए लाइन की इक्वेशन के अकॉर्डिंग आईपी होता है 0.73, डब्ल्यू एल माइनस ट्वेंटी।
Point seven three, sixty minus twenty, और इसको सोल्व करेंगे तो ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू परसेंट आएगा। और यहाँ पर आईपी है आपका सिक्सटी माइनस ट्वेंटी यानी फोर्टी, यानी ये क्ले टाइप की सोइल है। अब ये तो हमने निकाला है, बाकी आप ऑप्शंस देख के भी जज कर सकते हो। अब यहाँ पर ये चेक करना है कि इसकी कंप्रेसिबिलिटी लो है कि हाई है कि इंटरमीडिएट है। तो 35 टू 50 की रेंज होती है वो इंटरमीडिएट की होती है, 50 से ग्रेटर है वो हाई की कैटेगरी में होता है। तो यहाँ पर 60 है लिक्विड लिमिट, तो सी एच होगा इसका हाई कंप्रेसिबिलिटी की क्ले, सी हो जाएगा आंसर। इस वाले रेंज का क्वेश्चन कम ही आता है, लेकिन आपको याद रखना है कि फोर टू सेवन अगर आईपी आ रहा है तो C L M L type की सोइल होगी। क्वेश्चन नंबर 80 है, इसमें आप पूछा है कि कोई अनआइसोट्रोपिक सोइल है, मतलब अनआइसोट्रोपिक मतलब डिफरेंट डायरेक्शंस में डिफरेंट परमेबिलिटी है उसकी, एक्स डायरेक्शन में ये है, वाई डायरेक्शन में ये है। तो इफेक्टिव परमेबिलिटी निकालना है तो क्या करेंगे, तो ये फॉर्मूला है डायरेक्टली आप याद रखो इसको कि दोनों को मल्टीप्लाई करके आप इसका स्क्वायर रूट ले लोगे, डी आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81 में दिया है कि एक सोइल है जिसकी डिस्चार्ज वेलोसिटी ये है, वॉइड रेशियो ये है। तो मैंने आपको बताया था कि सीपेज वेलोसिटी होती है वो वी बाई एन होती है। अब एन आपको यहाँ पे निकालना है जो इक्वल होगा E upon one plus E के। ई है zero point five upon one zero point five, तो ये वन बाई थ्री आएगा। तो यहाँ से आप वैल्यूज रखोगे ten raise to power minus seven divided by one by three, तो eighteen into ten raise to power minus seven answer आ जाएगा ऑप्शन ए।